नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। आ, मेरे वह दोस्त जो फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, मेरे साथ जुड़ रहे हैं, उनको बता दूं मेरा नाम SUSHANTBAKSHI है। स्टॉक मार्केट पे और क्रिप्टो पे क्वालिटी कंटेंट बनाना मेरी खूबी है, रुचि है, हॉबी है, लेकिन किसी भी तरह से निवेश की मेरी कोई भी एडवाइस नहीं है, क्योंकि क्रिप्टो, स्टॉक मार्केट हर जगह निवेश जो है जोखिम भरा हो सकता है। और अगर आपने निवेश करना है अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लो, क्योंकि अगर मेरी एडवाइस भी आप करोगे और आपको कोई नुकसान या हानि होती है तो मेरा या मेरे चैनल की इसमें कोई भी जिम्मेवारी नहीं है। वीडियो खाली एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, ताकि आप भी सीख सको, जान सको कि ये मायावी दुनिया है कैसी। मेरे भाई दोस्त जो मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, स्क्रीन पे आप WhatsApp Number देख रहे हैं दोस्तों, इस नंबर को अपने मोबाइल में सेव कर लो, मेरे साथ व्हाट्सएप पे जुड़ सकते हो, मुझे मैसेज कर सकते हो और कोई भी आपकी परेशानी दिक्कत रहती है वो दूर करने की कोशिश करूंगा। अब आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे मैं चर्चा करने आया हूं। जिन पैरामीटर्स को मैं डिस्कस करूंगा वो है, आप सभी के साथ कभी ना कभी भविष्य में क्या कोई अनहोनी हो सकती है। आ, क्यों? स्क्रीन पे आप देखिए, ये मैं मल्टीपल स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि मेरे काफ़ी, ये मैंने चर्चा थोड़े दिन पहले भी की थी, लेकिन जब अभी थोड़ा डिटेल में या मेरे काफ़ी दोस्तों ने और भी मेरे साथ डिस्कस किया तो मैंने कहा आप सभी को ये बताना ज़रूरी है ये है क्या और आपको इससे कैसे बच सकते हो। पहले तो ये है, अगर आप अपने मेन अकाउंट में पैसे ले रहे हो पाई बेच के या किसी भी तरह से, तो दोस्तों उससे आपको बच के रहना चाहिए, क्योंकि आज नहीं तो कल कभी भी भविष्य में अगर आपका अकाउंट रिपोर्ट हो जाता है तो आपका अकाउंट जो है वो फ्रीज हो जाएगा, और उस फ्रीज के बाद अगर उसमें तो छोटी मोटी रकम है वो आपके हाथों से चली जाएगी जब तक कि वो क्लियर नहीं कराओगे, और अगर बड़ी रकम है फिर तो आप बड़ी मुसीबत में फंसोगे, क्योंकि बड़ी रकम अगर आठ दस लाख रुपया पड़ा हुआ है और ACCOUNT FREEZE हो जाए, फिर आपको जो पुलिस स्टेशन है वहां पे चक्कर लगाने पड़ेंगे। थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूंगा कैसे बच सकते हैं, वीडियो पूरा देखोगे समझ में आएगी। और मेरे काफ़ी दोस्त ये भी कहते हैं कि सर वॉलेट में कैसे कॉइन लेने हैं, क्या देखना है, वो भी आपको आगे के पार्ट में समझाऊंगा। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊंगा कि अब आपको क्या करना चाहिए अगर आप पाई सेल कर रहे हो, बेच रहे हो, उस केस में। सबसे पहले तो दोस्तों मेरी एक एडवाइस है, जिसको भी सेल कर रहे हो इस वक्त दो चार रुपए ऊपर नीचे का नहीं देखो, इस वक्त ये देखो कि पहले आपकी सेफ्टी कितनी है। आल दो आपको ज़्यादा से ज़्यादा दाम पे सेल करने चाहिए, मेरी आपको एडवाइस है। जहां से बेस्ट डील मिले वहां एडवाइस, वहां सेल करने चाहिए। लेकिन जिसको सेल कर रहे हो क्या उस आदमी को जानते हो? क्या ऐसा तो नहीं हो सकता कि आपने उसको सेल किया, आपके अकाउंट में पैसे तो आ गए और साथ ही आज नहीं तो कल आपका अकाउंट भी फ्रीज हो जाए।
यही स्क्रीन पे मैंने बताया है कि काफ़ी लोग रिपोर्ट कर रहे हैं कि उनका अकाउंट जो है वो फ्रीज हो गया है। और फ्रीज कहाँ से हुआ है? आप मान लो मैं जम्मू में रहता हूँ, मेरा ACCOUNT FREEZE हो जाएगा गुजरात में, गुजरात पुलिस कर देगी, साइबर सेल वाले। मैं बैठा हूँ जम्मू में, मेरा ACCOUNT FREEZE हो सकता है हैदराबाद में, मेरा अकाउंट हो सकता है तेलंगाना में। क्या करूँगा? क्या क्या मैं वहाँ जा सकता हूँ? नहीं। फिर क्या करूँगा? जब तक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तब तक बैठ के तमाशा देखूंगा। और प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी? मुझे वहां पे जाना पड़ेगा या वहां पे वकील हायर करना पड़ेगा जो सारे प्रोसेस को देखे। और इस सारी चीज़ में काफ़ी आपका टेंशन हो सकती है, मेंटल पेन हो सकती है, आपके पैसे जा सकते हैं। तो सेफ क्या करें दोस्तों? मेरी एडवाइस ये है, अगर आप क्रिप्टो में काम कर रहे हो, आपको एक अकाउंट ऐसा रखना चाहिए जहां पे जीरो बैलेंस हो। आजकल काफ़ी अकाउंट्स जो हैं वो जीरो बैलेंस पे खुल रहे हैं, वहां पे आपको ट्रेडिंग करनी चाहिए। इससे क्या होगा, जैसे ही आपके अकाउंट में पैसे आए उस फंड को एटीएम से विड्रा करना है, किसी और अकाउंट में नहीं आपने डालना। अगर किसी वहां से विड्रा करके किसी और अकाउंट में डालोगे, आपको वो भी अकाउंट साथ में फ्रीज हो जाएगा। तो कोई भी जीरो बैलेंस अकाउंट खोल के आपको वहां पे फंड्स रखने चाहिए। क्यों रखने चाहिए ये भी समझा देता हूं, और ये सारा सिस्टम के फ्रॉड का ये भी बता देता हूं। है क्या, मैं बैठा हूं जम्मू में और मैं कर रहा हूं यहां पे कोई क्रिप्टो करेंसी सेल कर रहा हूं, मैंने फर्ज करो Binance या किसी भी एक्सचेंज पे सेल कर दी, वहां पे जो, और ये ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है पी टू पी में, रेगुलर सेल में नहीं आ रही, पी टू पी में आ रही है। तो आपको कैसे ये सारी चीज से बचना चाहिए? पहले तो पी टू पी में डील ही नहीं करनी चाहिए, अगर करते हो तो उस आदमी से करो जिसको आप जानते हो। अब होता क्या है, मेरे अकाउंट से कोई पैसा चोरी हो जाता है, मैं क्या करता हूं, उसको रिपोर्ट करता हूं पुलिस स्टेशन में कि मेरे साथ स्कैम हो गया या मैंने फलां आदमी को पैसे दिए, उसने क्या किया, मेरे साथ फ्रॉड कर लिया, जिस पर्पज के लिए पैसे दिए वो पर्पज भी पूरा नहीं हुआ और मेरे पैसे भी वो लेके स्कैम कर गया। काफ़ी सारी एग्जाम्पल्स, काफ़ी सारी स्टोरीज आपने सुनी होंगी। ये तो हो गया एक पैरामीटर। अब आपने पैसे दे दिए और आपके साथ फ्रॉड हो गया, आपने एप्लीकेशन दे दी, आगे क्या हुआ? अब वो जो स्कैमर है उसने क्या किया, वही चीज आगे रोटेट की अगले थर्ड पर्सन को, और थर्ड पर्सन ने क्या की, आगे वो रोटेट की मल्टीपल पर्सन्स को। और थर्ड पर्सन क्या हो सकता है, कोई पी टू पी एक्सचेंज चलाने वाला वेंडर हो सकता है या कोई ऐसा आदमी हो सकता है। वो क्या करता है, वो फंड जो है स्कैमर के, अब उसको भी नहीं पता कि ये स्कैमर है, वो फंड उससे लेता है और आगे मल्टीपल पर्सन्स को ट्रांसफर कर देता है। ना फंड रहे स्कैमर के पास, ना फंड रहे जो आदमी चला रहा है उसके पास, फंड किसके पास आ गए, जो मल्टीपल पर्सन्स है। अब क्या होगा, जब ये रिपोर्ट हुई, जी हाँ, जब ये प्रॉब्लम रिपोर्ट हुई पुलिस स्टेशन में, वो क्या करेंगे, स्कैमर को चेक करेंगे, उसके अकाउंट में पैसा नहीं है। फिर चेक करेंगे वेंडर को, उसके अकाउंट में पैसा नहीं है। फिर चेक करेंगे जो लोग हैं किन के अकाउंट में यहां से पैसा गया, और उन सबके ACCOUNT FREEZE होंगे इस शक के बिना पे कि जो पैसा मैंने दिया है जी हाँ, जो पैसा मेरे अकाउंट से गया है किसी ट्रांजैक्शन के लिए, वो आगे ट्रां, ना ट्रांजैक्शन कंप्लीट हुई है ना कुछ हुआ है। मेरे एप्लीकेशन देने की वजह से वो जो मल्टीपल बंदे हैं, ऐसा माना जाएगा कि वो मल्टीपल बंदों को पैसा ट्रांसफर हुआ और सबके अकाउंट जो हो गए फ्रीज हो जाएंगे। सबको नोटिस आएगा, जवाब देने के लिए बोला जाएगा और आप सभी बोलोगे कि हमने क्रिप्टो करेंसी सेल की है, फलाना किया, ढमकाना किया, लेकिन जो भी अथॉरिटीज़ हैं वो इसको कभी भी नहीं मानती। काफ़ी लेस केसेस में जो है आदमी सेफली बच सकता है, कोर्ट में भी उसको राहत नहीं मिलती। करना क्या पड़ता है, मान लो आपके अकाउंट में फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ आए हैं या पचास हज़ार आया या बीस हज़ार आया या दस हज़ार आया, आपको ये दस हज़ार रुपया उस आदमी को देके जो है खलासी करानी पड़ेगी। इसलिए आप जिसको भी अपना सेल कर रहे हो वो आज नहीं तो कल प्रॉब्लम में फंस सकते हो। इसलिए कैश पे पैसे लेने चाहिए, ऐसे बैंक अकाउंट में पैसे लेने चाहिए जो आप कम यूज़ करते हो या जो जीरो बैलेंस अकाउंट है। अभी मैं देख रहा था bank of Baroda, Axis bank, काफ़ी बैंक जीरो बैलेंस अकाउंट खोल रहे हैं। आपको उस वहां पे एक अकाउंट रखना चाहिए और इसी के थ्रू सारी ट्रांजैक्शन करनी चाहिए। जैसे ट्रांजैक्शन हो, एटीएम लेके गए, वहां से पैसा विड्रा कर लिया, या पेटीएम पेमेंट बैंक, आप देखो मैंने जो स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं, मैक्सिमम केसेस में ये पेटीएम पेमेंट बैंक में लोगों ने अकाउंट खोले हुए हैं और वहां से ट्रांजैक्शन करते हैं, ताकि अगर दिक्कत आए भी तो पेटीएम पेमेंट बैंक में आए। लेकिन अब एक चीज और है जो मैंने बड़ी इंटरेस्टिंग नोट की है, 95% से ज़्यादा जो मेरे साथ बंदे जुड़े हैं, जिन्होंने मेरे साथ पिछले कुछ दिनों में काम किया, उनके पास पेटीएम का अकाउंट ही नहीं है। वो सारे फ़ोन पे चला रहे हैं, वो सारे गूगल पे चला रहे हैं। मतलब आपकी सारी ट्रांजैक्शन घूम फिर के किस में जा रही है, आपकी फ़ोन पे, गूगल पे और आपके बैंक अकाउंट में जा रही है। मतलब आपने इन ऐप्स को अपने मेन अकाउंट के साथ लिंक किया हुआ है, कल को प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए डायरेक्ट ट्रांजैक्शन के केस में आपको जीरो बैलेंस अकाउंट खोलना चाहिए। और अगर आप इन सारी चीज़ें बचना चाहते हो, उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, Binance पे एक अकाउंट रखना चाहिए। और वहां पे क्या करना चाहिए, जो पैसा आप ले रहे हो, मान लीजिए कि आपने दस हज़ार रुपया विड्रा किया पाई की सेल के साथ ही, पहले तो उसको सेल करो पाई जिस पे आपको ट्रस्ट हो, जिस पे फेथ हो। ऐसे रैंडम पैसों के लालच में अगर सेल कर रहे हो तो वो आपको कल को धोखा हो सकता है। मेरे काफ़ी दोस्त बोलेंगे कि सर ने बड़े तरीके से, खूबसूरती से ये सोच के किया होगा कि इनके थ्रू सारे सेल हो। नहीं, मैं वैसे भी दो तीन दिन से बहुत कम कर रहा हूँ, रीज़न बीइंग that कि मार्केट काफ़ी फ्लक्चुएट हो गई है और एक्सपेक्टेड प्राइस नहीं हो पा रहे, जो दस दिन पहले का दाम था अब दाम नहीं है, और मेरी भी एक लिमिटेशंस है। तो जिसके थ्रू भी आप सेल करना चाहते हो आपको उसके क्रेडेंशियल्स पता होने चाहिए, क्या वो ट्रस्टेबल है नहीं है, क्या है, क्या उसकी वजह से कल आप प्रॉब्लम में तो नहीं फंस सकती है। सारी चीज़ें सोच के फिर उसके बाद जो है कदम आगे बढ़ाओ।
अब करना क्या है अब मैं आपको वो बताता हूं, लेकिन आगे चर्चा करने से पहले, बढ़ने से पहले कुछ स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मेरे दोस्तों ने जो बताया, मनीष तिवारी कहते हैं कि सर जैसे आपने डिमांड और सप्लाई का लाभ बताया वो तो ठीक है, कहते हैं लेकिन कोर टीम का जो प्रोसेस ही इतना स्लो है कि लोगों की उम्मीद ही खत्म हो रही है माइनिंग से और मैक्सिमम लोगों ने माइनिंग बंद कर दी। इसीलिए मैंने कहा जिनकी सेल हो रही है अपने नेटवर्क में दिखाओ कि पाई ट्रेड हो रहा है, उससे उनको उम्मीद बंधेगी और वो दोबारा से शुरू करेंगे। वो कहते हैं मेरी केवाईसी जुलाई 2022 में हुई थी, अभी तक माइनिंग के कॉइन ही वॉलेट में नहीं आए। आ, तो कहते हैं कि इससे उम्मीद रखना व्यर्थ है कि जब सप्लाई लिमिटेड ही रखना है तो सबसे एफर्ट क्यों कराना है। कहते हैं कि जब आपने सप्लाई नहीं देनी तो सबसे मेहनत क्यों करा रहे हो। वहीं दूसरे मेरे एक दोस्त कहते हैं कि एयर ड्रॉप इवेंट, कहते हैं इनका सपोर्ट पोर्टल एक्टिव ही नहीं है कि हम पूछ सकें कि हमारे पाई पाई मेन नेट में ट्रांसफ़र क्यों नहीं हो रहे। और बिल्कुल ठीक है, मैक्सिमम मेरे दोस्तों को ये दिक्कत है, परेशानी है, कुछ भी नहीं हो रहा। उसके बाद आप देखिए मेहर खान कहते हैं मेरा स्टेप एट कंप्लीट नहीं हो रहा, एक साल से ज़्यादा टाइम हुआ। अब मैंने भी इनको लिखा, मैं क्या बोलूँ अब इसके ऊपर। और उसके बाद आप देखिए आर्यन सनोदिया कहते हैं एक बात बताओ सर कि हमको क्लियर में पूछूंगा 99% लोगों के पास हज़ार कॉइन से ज़्यादा कम है तो क्या कोई प्रॉफिट होगा, क्योंकि एक साल वेट करके बीस बीस हज़ार रुपया पच्चीस हज़ार रुपये में तो कोई लाइफ चेंज होने से रही। क्या आने वाले टाइम में यही प्राइस होगा, क्योंकि जितने पास लाख उतना प्रॉफिट है क्या उनका? बिल्कुल होगा और काफ़ी अच्छी प्राइस होगी। लेकिन उस प्राइस के लिए हर आदमी को मैंने जो लास्ट वीडियो में समझाने की कोशिश की थी, सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। मैंने एक सवाल पूछा था कितने बिटकॉइन चाहिए आपको लाइफ में, और इंटरेस्टिंग, मैं इंटरेस्टिंग यहां पे आपके साथ शेयर करता हूं, मेरे को जितने भी कमेंट जितने भी मैसेज आए, सिर्फ एक बिटकॉइन से लेके पांच बिटकॉइन, सिर्फ दो कमेंट ऐसे होंगे, दो बंदे ऐसे होंगे जिन्होंने कहा होगा तीस बिटकॉइन हमें चाहिए। मैक्सिमम लोगों का आंसर क्या था, एक से पांच बिटकॉइन। अब अगर आप लोग पाई को बिटकॉइन बनना बनते हुए देखना चाहते हो तो दोस्तों यही आपके वॉलेट में रहने चाहिए। अगर आप 50 बिटकॉइन 100 बिटकॉइन की आप एक्सपेक्टेशन लेके चल रहे हो या 1000 बिटकॉइन की एक्सपेक्टेशन लेके चल रहे हो तो आपकी एक्सपेक्टेशन बेकार है, आपका सोचना बेकार है, आपकी सोच बेकार है और फिर पाई जो है उस लेवल तक नहीं पहुंच सकता। अब मेरे एक दोस्त हैं शॉर्ट्स मस्ती, कहते हैं एक पाई दस हजार बिल्कुल होगा 2027 में, और मैंने लिखा राइट, ये मानने वाली फिगर है और आप मान के भी चल सकते हो। लेकिन 2000 मैं 27 भी नहीं मान रहा, मैं इसकी वैल्यू जो भी एक्सपेक्ट कर रहा हूं 2030 के बाद कर रहा हूं, मैं अभी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। इसीलिए सबको बोलता हूं कुछ भी कर लो, प्रॉफिट बांधना है, मुनाफा बांधना है, जो करना है, जहां आपको समझ आती है, कम से कम 10 20 50 100 कॉइन आपके जो है वॉलेट में रख दो। और मेरे थ्रू जिन्होंने सेल किए मैंने सबके देखे और सबके अकाउंट में सेव करवा रहा हूं, हंड्रेड परसेंट मैं सेल किसी की भी नहीं करवा रहा। नरेंद्र माली कहते हैं सर नमस्कार, बहुत अच्छा लगा आपके वीडियो पर। मैं ये जानना चाहता हूं कि मैं खुद एक पाइनियर हूं, कितने साल तक होल्ड करना पड़ा, क्योंकि मुझे सर पैसों की ज़रूरत है। ऐसा कौन आदमी है जिसको ज़रूरत नहीं होती। और जो Pi Network के ऊपर भरोसा है वो मजबूत हो जाए, अगले वीडियो में ज़रूर बताना। दोस्तों बीस हज़ार तीस, टू ज़ीरो थ्री ज़ीरो, एक ही फिगर एक ही वर्ड अपने दिमाग में लेके चलो। और उससे पहले मुझे नहीं लग रहा कि कुछ होगा। उससे पहले अगर सब कुछ ईमानदारी से चला तो बीस सौ तीस, और अगर बेईमानी हो गई तो बीस सौ पच्चीस मैक्सिमम। उसके बाद क्या होगा कोई पता नहीं। और ये सारी चीज़ें जो हैं उसके बीच में जो मुझे इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं काफ़ी दोस्त मेरे पूछते हैं कि हमारा पुराना अकाउंट कैसे रिकवर होगा। तो दोस्तों उसके लिए एक चीज़ आपको बताता हूँ कि मेरे दोस्त ने मुझे मैसेज भेजा, मेरे मैं मैसेज देख रहा था, मैंने कहा आपके साथ भी शेयर होना चाहिए। ये है कि आ, सलाम सर, ढाई साल से मेरी केवाईसी पेंडिंग है, अप्रूव नहीं हो रही, गाइड कीजिए। फिर अब मैं ऐसे आ, का क्या रिप्लाई दूं, मुझे खुद ही नहीं समझ में आ रही मैं क्या बोलूं। लेकिन वहीं दूसरे मेरे दोस्त हैं, मैं सबको कहता हूं अगर Facebook से वेरीफाई करके रखा है, और जब मैंने वीडियो बनाने शुरू किए थे सबको यही बात बोली थी, आज नहीं तो कल इन अकाउंट्स की आपको ज़रूरत पड़ सकती है, Facebook से वेरीफाई करके रखना। मेरे काफ़ी दोस्तों ने जो है इसमें सतर्कता बरती और कईयों ने बड़ा लाइटली लिया। अब जिन्होंने लाइटली लिया उनका सब कुछ उड़ गया, और जिन्होंने किया वो देखिए आप, सर मैंने 2019 में Pi Network ऐप स्टार्ट किया था और अनफॉर्चुनेटली छोड़ दिया, याद नहीं ही नहीं कि Pi Network भी है। फिर कहते मैंने 2023 में स्टार्ट किया। ज़बरदस्त बात यह है कि मैंने Facebook से ही लॉगिन किया और स्टार्ट हो गई, और साथ ही केवाईसी भी कंप्लीट हो गई। अब देखकर चेक कर कर रहे हैं कि मेरी हर चीज़ कंप्लीट है Pi Network के रिलेटेड, और माइग्रेशन भी हो गए काइंड के, इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग माइग्रेशन भी हो गए। यही चीज़ मैं आप सभी को समझाता हूँ, आपके नेटवर्क से अगर किसी ने छोड़ दिया उनके पास जाओ, बताओ, Facebook से वेरीफाई करो और हाथों हाथ उनकी वेरिफिकेशन होगी और पाई कॉइन भी मिलेंगे। फिर आगे उनकी मर्जी, जो मर्जी उन्होंने करना होगा। अब दोस्तों एक वीडियो ख़त्म करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले एक चर्चा करना चाहता हूं। युगल राहुल कहते हैं सपनों की दुनिया बहुत जानलेवा होती है, आशा करता हूं आपकी बात सही साबित हो। इसीलिए सपने देखना जो है ना मैं देखता हूं ना किसी को कहता हूं देखो। बट दोस्तों एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट यहाँ बात डिस्कस करना चाहूँगा, उम्मीद है सब टाइम दोगे, इसको ध्यान से समझोगे। ये मेरे को एक मैसेज आता है, मैंने लास्ट वीडियो में शेयर भी किया था, मैंने कहा एक दिव्यांग है, वो अपने पाई बेचना चाहते हैं 200 से 300 100 रुपए के बीच में। आप देखिए इन इन्होंने लिखा भी था कि मेरे को है पैसों की ज़रूरत है, आ, मनोज मेरा नाम है, 200 से 300, बाकी को होल्ड करना है। अब इन्होंने मैंने कहा भैया वो तुम्हारा तो हो नहीं रहा। फिर इन्होंने कहा सर 30 रुपये में कोई है लेने वाला।
उससे मैं पाँच हज़ार ब्याज देना है, चार हज़ार घर का इलेक्शन लेना है और सिलेंडर लाना है। तो दोस्तों अगर कोई आपका आगे आता है, तीस रुपये नहीं, ऊपर की थोड़ी डील आप बताइए, या जो भी आपको रेट समझ में आता है वो बताइए, तो मैं एक डील इसको थोड़ा सा कराऊंगा। और अब चलिए मैं आगे बताता हूँ क्या करना है, कैसे करना है और आप कैसे जो है इस सारी पाई या जो आप डीलिंग कर रहे हो इससे कैसे सेफ हो सकते हो। अब दोस्तों आप अपने Binance में जब जाते हो अकाउंट ओपन करने के बाद पहले वेरीफाई कर लो। अब आपको क्या करना है, क्लिक करना है यहाँ पे। यहाँ पे दो ऑप्शन है आपके पास। पहले तो आपका Binance आईडी है, ये आपका Binance आईडी है। इस आईडी को आप जिसके साथ शेयर करोगे आपके जो यूएसडीटी की ट्रांजैक्शन है वो ज़ीरो चार्जेस पे होगी, मतलब आपको कोई भी चार्ज पे नहीं करना इसके लिए। और ये Binance प्रो मोड है। अगर यहाँ पे नीचे जाओगे, ये जो है ये Binance लाइट है, आप इसको क्लिक करोगे आप लाइट मोड में चले जाओगे। आप देखिए ये आ गया Binance लाइट। अब क्या करना है, जब आप Binance लाइट पे आ गए आप अपने पोर्टफोलियो में जा सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो। मान लीजिए आपके पास यूएसडीटी है, अब यहाँ पे यूएसडीटी सेल कर सकते हो आप इजीली, कुछ नहीं करना आपको। यहाँ पे बाय है, सेल है, सेल कर सकते हो। जो भी आपकी क्वांटिटी है आप हंड्रेड परसेंट करो, सेवेंटी फाइव परसेंट सेलेक्ट करो, फिफ्टी परसेंट करो, ट्वेंटी फाइव परसेंट करो, जैसे भी आपको करनी है। यहाँ पे सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, सेल के ऑप्शन पे जाना है। अब उसके बाद आपको पेमेंट कैसे लेनी है, आप देखिए ये आ गया आपके पास आ, जो भी आपके पास यूएसडीटी है अलग अलग रेट पे। अगर आपने I am अगर आप यूपीआई से करते हो तो यहाँ आपको अकाउंट डालना है अपना। आप इन चार मोड पे आप पी टू पी सेलिंग करके अपना बेनिफिट ले सकते हो। क्या करना है, आप यहाँ पे आपको क्लिक करोगे, यूपीआई का अकाउंट आईडी डालोगे, आई I am P S से करना है, गूगल पे से करना है, बैंक ट्रांसफ़र करना है, जिस भी ऑप्शन से आप करना चाहते हो आप यहाँ पे अपना ट्रांसफ़र कर सकते हो और आपके अकाउंट में जो है वो पेमेंट आ जाएगी ऑटोमेटिकली। और Binance पे इसलिए आपको थोड़ा सा यहाँ पे मैं इसलिए एडवाइस कर रहा हूँ क्योंकि यूएसडीटी में पेमेंट लेने से आपके जो है आप अलग अलग लोगों के कंटेक्ट में आने से जो मल्टीपल चेन है आईएनआर में, उससे आप बच जाओगे। ये तो हो गया आपके पास एक प्रोसेस। अब चलते हैं हम Binance प्रो पे, क्या कर सकते हैं और कैसे बेनिफिट ले सकते हैं वो दिखाता हूँ। अब दोस्तों आपके पास ये बेस में देखोगे यहाँ मार्केट्स है, ट्रेड्स है, फ्यूचर्स है, वॉलेट है। ये आप देखो आ, यहाँ पे ये पांच चीज़ें हैं नीचे। अब हम क्या करेंगे, हम वॉलेट्स में जाएंगे सबसे पहले, क्योंकि जो आपको फंड आ रहा है, जो भी आपको पैसे आ रहे हैं डिपॉजिट, तो आपके वो फंडिंग वॉलेट में जा रहे हैं। तो ये फंडिंग में आपको क्या करना है, इसको ट्रांसफ़र करना है आपको स्पॉट वॉलेट में। तो आप क्या करोगे, ट्रांसफ़र पे क्लिक करोगे, उसके बाद जो भी आपने चूज़ करना है, मान लीजिए जितने आपने फंड ट्रांसफ़र करने हैं, मैक्सिमम करने हैं, तो आपको मैक्सिमम को करके क्लिक करना है। तो जब आप ये क्लिक करोगे मैक्सिमम को, तो ये आपके वॉलेट में आ जाएंगे और उसके बाद आप क्या कर दोगे, कंफर्म ट्रांसफ़र कर दोगे, आपके स्पॉट वॉलेट में पैसे चले जाएंगे। आप देखिए ये आपके स्पॉट वॉलेट में आ गया, फंडिंग से निकल गए, स्पॉट में आपके ये पेमेंट आ गई। अब आप मार्केट्स पे जाओगे तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, दो काइंड बताता हूँ। एक है आपका ZDC, अभी सारे कॉइन चले हैं, एक ZDC नहीं चला, तो आपको ZDC अपने पोर्टफोलियो में रख लेना। मैंने ये दो कॉइन अपने दोस्तों को जो भी मेरे से विड्रा जिन्होंने लिया USDT में, उनको ये सजेस्ट किया, एक ZDC और दूसरा मैंने दिया है KP3R, ये दिया। तो ये मैंने रिकमेंड किया, आप सभी को बताता हूँ, ये बड़ा अच्छा इनका ट्रेडिंग पैटर्न है। KP3R हर तीन दिन में अगर आप इसका चार्ट देखोगे 70 72 की रेंज में आता है, उसके बाद 80 85 87 की रेंज में जाता है। एक और इसका ऑल टाइम हाई है बुल मार्केट का तकरीबन 2000 डॉलर का, तो आपको इसमें ट्रेड करना चाहिए। इससे आपका क्या हो जाएगा, पैसा डबल हो जाएगा। और सारे कॉइन अभी चले हैं, एक कॉइन है जो नहीं चला मार्केट्स में जा, ZDC, ये कॉइन अभी चलेगा और ये तकरीबन 34-35 डॉलर तक जा सकता है, फिर ये 30 आएगा, फिर 35 जाएगा। तो आपको अगर इसमें ट्रेडिंग करोगे तो, तो आप देखोगे जो विड्रा आप ले रहे हो, जो पैसा आप अभी विड्रा करके अपने अकाउंट में ले रहे हो, उससे आपको यहाँ ट्रेडिंग करने में ज़्यादा बेनिफिट मिल जाएगा। और उस बेनिफिट इससे क्या होगा कि आपको कुछ नहीं करना, उस पैसे को यूज़ में लाओ, ट्रेडिंग में प्रॉफिट कमाओ और उसके बाद उठा के उसको अपने अकाउंट में विड्रा कर लो। सेफ का सेफ, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। और डॉलर भी अगर जब कभी आप बेचना चाहो ऑन स्पॉट बेच सकते हो। तो ये एक छोटा सा टिटबिट लेके आप क्या कर सकते हो, आप पूरी परेशानी से निकल सकते हो, दूर हो सकते हो अपने बैंक अकाउंट को एक्सपोज करते हुए। मल्टीपल लोगों को अलग अलग चैनल्स में कल कॉइन बेच के या मल्टीपल क्रिप्टो बेच के आप अलग अलग लोगों के साथ ट्रेड करो, उससे अच्छा एक ही अकाउंट में ट्रेड करो, Binance पे अकाउंट ओपन कर लो और यहाँ से जब आपने सेल करना हो आपको अकाउंट में पैसे भी आ जाएंगे, जो मैंने प्रोसेस बताया। और सेकंड, आप यहाँ ट्रेडिंग करते हो, ये मैंने दो कॉइन बताए हैं, इस तरह से कुछ और भी कॉइन्स हैं जो आप प्राइस फ्लक्चुएशन देखोगे। अभी जो बुल मार्केट है इसमें आप देखोगे अगर आप दस हज़ार का बेचते हो तो आपका बीस हज़ार रुपया महीने में बन जाएगा, बीस हज़ार वाला चालीस हज़ार बन जाएगा। तो ये एक छोटा सा स्टेप उठा के आप क्या कर सकते हो, अपने पैसे को डबल भी कर सकते हो, तीन गुना भी कर सकते हो। मेरी एडवाइस ये है कि ट्रेडिंग करके आपको क्या करना चाहिए, इसमें मुनाफा लेना चाहिए।
बाकी आपकी इच्छा जैसे आप करना चाहते हो। तो आपको जो पेमेंट है किसी से भी वो यूएसडीटी में लेनी चाहिए, ये मेरी एक आपको पर्सनल एडवाइस है। और अगर फिर भी आप कर, करते हो आईएनआर में काम करना चाहते हो तो उसके लिए एक आप अलग से जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर लो, जैसे पेमेंट आए उसको उसी तरह तुरंत विड्रा कर लो, सो that अगर कुछ कल प्रॉब्लम आती भी है तो आपके अकाउंट में पैसा ही नहीं होगा तो वो लेंगे क्या आपसे, फिर आपको कोई मल्टीपल परेशानियां जो हैं वो नहीं होंगी। इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यही ख़त्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ समझने में, देखने में सुविधा हुई होगी। मेरे वे दोस्त जो वीडियो को आगे शेयर करेंगे उनका मैं आभारी रहूंगा। क्रिप्टो विद एसबी हर सोशल मीडिया पे प्रेजेंट है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ, लिंक को क्लिक करके फॉलो करना मत भूलना। क्रिप्टो विद एसबी Telegram पे भी है, Telegram चैनल भी ज्वाइन करो, मेरा एक Sell Pi का ग्रुप है वो भी ज्वाइन करो, Telegram पे ही है, जिसका लिंक मैंने अपने क्रिप्टो विद एसबी चैनल में दिया हुआ है। आपका कोई भी सवाल, कोई भी कमेंट रहता है तो डिस्क्रिप्शन में जरूर बताना, कोशिश करूंगा रिप्लाई देने की, आपके साथ जुड़ने की और आगे हमेशा बने रहने की। उम्मीद है आपका प्यार यूं ही मुझे मिलता रहेगा। आ, वीडियो करता हूं ख़त्म। नमस्कार, जय हिंद।